पिस्षी class में हमने आपके साथ एक program discuss किया था, यहां पर देखिए f open और यहां पर notepad की file भी और w मतलब के हमने write किया और यह जो है write हुआ यहां पर, write होने के बाद हमने यहां पर close किया, फिर आपके वहां पर open किया, फिर यहां पर read किया तो इसमें क्या हुआ कि जो data में पास पहले से था, उसी को इसलिका कर दिया, edit कर दिया, जो पहले से data था, उसी को इडिक कर दिया, जैसे कि यहां पर, अगर हम मोहन आ गया, यहां पर, मोहन 500 है, अब इसमें यहां से हम close करते हैं, save करते हुए, और इस program को run रख जाने, नमस्क करता, मैं सुझीत कुमार आई-पी डिक्स स्कूल से पैथल क्लास में आपका स्वागत करता हूँ, अब इस code को अगर मैं run करूँगा, मोहन के जगा पर मान लिए, अमने पूजा कर दिया, और डैली के जगा पर, मैं यहां पर पूने कर देता हूँ, और यहां पर 500 के जगा पर 600 गर देता हूँ, अब इसको मैं run करूँगा, तो आप देखेंगे कि जो मेरा मोहन देली 500 था, उसके जगा पर पूजा मोहन और 600 सो करेगा, यह फाइल करने जाके देखिए, यह होगा, इसने क्या किया, यह कर दिया, राइट कर दिया, क्या कर दिया, जो पहले से डेता को चेंज नहीं करना है, जो डेटा ओलेडी है, उसी के नीचे गाता है, तो उस केस में मुझे डबलू के जगाद पर ए लिखना होगा, अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मोहन, और यहाँ पे लिखता हूँ, डैली, और यहाँ पे लिखता हूँ, 700, लेकिन यहाँ मुझे slash n लगाना ज़रूरी है बढ़ना क्या होगा उसी line में लिख देगा उसके नीचे नहीं लिखेगा मत्तब कि यहीं पर 600 के बाद जो है Mohan Delhi और 700 शो कर देगा तो यहां अब इसको run करते हैं तो run करने पर देखिए यहां पर पूजा 600 Mohan Delhi और 700 इसने करते हैं राइड करद्या अगर फाईल बोल खोलके देखें तो फाईल के अंदर बहुत पाईलिया तो यहां आप करेगा इसी इसी साथफ एसी के साथ यह चैनल पे बने रहे हैं बिल्यों को लायक हो सउउस्क्राइब करेगा संस्क्राइब करते हैं तो मुझे कुछ मिलता है और इस तरह की एक्सप्रेशन विडियो बनाने के लिए अगर पूरी पैठन की क्लास से सीखना चाहते हैं तो पैठन की क्लास से सीखने के लिए आप हमारी बैच को जोईन कर सकते हैं को का बैच है जो की सटर्टेश सुरू हो रहा है टिर्व साइट देवा है पी डॉट आइपीट इंडिया डॉट को वहां जाके डेमो क्लास का फॉर्म घर दिजिए थाइंक यू